अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat. ये देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं channa dal और पालक की बहुत ही ज़्यादा crispy crispy और मज़ेदार सी bhajiya. आपने इस तरह की bhajiya पहले कभी नहीं खाई होगी। इसमें हमें पहले channa dal को पीसना होता है, पालक को चॉप करके इसमें डाल देना होता है और थोड़े से मसाले लगते हैं और फिर इसे डीप फ्राई करना होता है। जब ये अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाता है तो हम इसे निकाल के एक टिश्यू पेपर पर रख देते हैं, जिससे इसका एक्सेस ऑयल निकल जाता है। सिर्फ 15 से 20 मिनट में इफ्तार के लिए ये bhajiya रेडी हो जाती है। तो चलिए इस रेसिपी को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। channa dal bhajia बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक कप channa dal. इसे तीन से चार घंटा पहले ही मैंने इसे पानी में भिगा के रख दिया था। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फूल गई है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है आधा जोड़ी पालक। इस तरह से मैंने इसे फाइन चॉप कर लिया है और फिर इसे दो तीन पानी से वॉश कर लिया है। यहाँ पर मैंने आधा कप हरा धनिया लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली है, दस से बारह हरी मिर्च लिया है, यहाँ पे एक टीस्पून मैंने ज़ीरा लिया है। तो हमें सबसे पहले channa dal को ग्राइंड कर लेना है। हमें इसे जाड़ा जाड़ा ही ग्राइंड करना है, बहुत फाइन नहीं ग्राइंड करना है इसे। और इसके साथ जो ये मसाले मैंने इस प्लेट में दिखाए हैं वो मसाले भी हमें channa dal के साथ ही पीसते समय डाल देना है। एक चीज़ का ध्यान रखना है, channa dal को पीसते वक्त हमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। सबसे पहले हम ये जो मसाले इस प्लेट में दिख रहे हैं वो सारे मसालों को हम एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे। ये देखिए मैंने सारे मसाले को ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अब इसके साथ ही हमें डाल देना है थोड़ी सी channa dal. पालक को हमें इसी तरह से रखना है चॉप करके, इसे ग्राइंड नहीं करना है। अभी हम थोड़ी सी channa dal डालेंगे because इसके अंदर ऑलरेडी बहुत मसाले हमने डाले हैं जार में। बाकी का channa dal हम बाद में पीसेंगे, इसे बिना पानी के पीसना है हमें। ये देखिए मैंने मसालों के साथ थोड़ी सी channa dal डाल के इसे जाड़ा जाड़ा पीस लिया है। अब हमें इसे पालक में डाल देना है। इसी तरह से हमें बाकी की सारी channa dal को पीस लेना है और पालक में डालते जाना है। बाकी की channa dal भी हमें सेम ग्राइंडर जार में डाल के थोड़ा थोड़ा करके इसमें पीस लेना है। इस तरह से पानी से निकालते हुए अच्छी तरह से इसका पानी निकाल देना है और बिना पानी ऐड किए इसे जाड़ा जाड़ा ही पीस लेना है। इसी तरह से हमें थोड़ी थोड़ी करके channa dal डालते जाना है। ग्राइंडर जार में जितना एक टाइम में आता है और सारी channa dal को जाड़ा जाड़ा पीस लेना है। ये देखिए मैंने किस तरह से channa dal को पीसा है। इस तरह से आपको थिक पीसना है। कहीं कहीं पे अगर channa dal नज़र भी आए तो भी चलता है। इस तरह से आपको थिक channa dal पीस लेना है और पालक में डालते जाना है इसे। हमने सारी दाल पीस ली है और इस बाउल में निकाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे बहुत अच्छी तरह से हमें मिलाना है। मैं हाथों से इस्तेमाल कर रही हूँ, आप भी इसे हाथों से ही मिक्स कीजिए because अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाता है। एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि मैंने इसमें अभी नमक नहीं डाला है because मैं इसे इफ्तारी के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ। इस तरह से ही मैं मिक्स करके इसे रख दूँगी बगैर नमक डाले, because अगर मैंने अभी से नमक डाल दिया तो ये बहुत पानी छोड़ेगा और bhajiya का बैटर बहुत गीला गीला हो जाएगा, जिससे कि हमारी bhajiya अच्छी नहीं बनेगी, crispy नहीं बनेगी। तो अगर आप ये सिर्फ स्नैक्स के लिए बना रहे हैं और इमीडिएटली खाना चाहते हैं रोज़ा नहीं है आपका तो आप इसे नमक डाल के इमीडिएटली फ्राई कर सकते हैं। फ़िलहाल तो मैं इसे इफ्तारी के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। इसी तरह से मैं इसे मिक्स करके रेफ्रिजरेटर में रख दूँगी और जब इफ्तारी का वक्त होगा तब मैं इसे फ्राई करके आपको दिखाऊँगी। ये देखिए, भजिए के बैटर को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे कवर करके रेफ्रिजरेटर में रख देंगे और जब इफ्तार का वक्त होगा तब हम इसमें नमक डालेंगे और इसे फ्राई करेंगे। इफ्तार का वक्त अब करीब आ गया है तो मैंने रेफ्रिजरेटर में से जो रखा हुआ जो हमने भजिया का बैटर था वो निकाल लिया है। इसमें से हमें जितना हमें फ्राई करना है उतना निकाल लेंगे और बाकी का हम स्टोर करके रख देंगे नेक्स्ट डे के लिए। इसी तरह से आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा बैटर भी प्रिपेयर कर सकते हैं जो आप नेक्स्ट डे यूज़ कर सकते हैं। हमने जितना भजिया का बैटर निकाला है अभी फ्राइंग के लिए सिर्फ उतने ही बैटर में हम नमक डालेंगे, बाकी का जो हम स्टोर करके रखने वाले हैं उसमें नमक नहीं ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे नमक को। ये देखिए, मैंने इसे अच्छी तरह से नमक को मिक्स कर लिया है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। भजिया को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है फ्राइंग के लिए और इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब हमें जो हमने भजिया का बैटर तैयार किया है उसमें से थोड़ा-थोड़ा छोटे-छोटे से भजिए के शेप्स देने हैं और इसे फ्राई कर लेना है। जितना एक साथ में इस कढ़ाई में आता है उतने भजिया हमें इसमें डाल देने हैं और फ्राई कर लेने हैं। तीन से चार मिनट हो चुके हैं भजिया को ऑयल में डाल के। अब जो जो भजिया हमें साइड से गोल्डन ब्राउन दिख रही है सिर्फ उन्हें ही इसे इस तरह से पलटाना है और जो भजिया हमें गोल्डन ब्राउन नहीं दिख रही है साइड में उनको हमें वेट करना है गोल्डन ब्राउन दिखने तक। और जब वो साइड से थोड़ी गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम दूसरे साइड उसे पलटाएंगे और इस तरह से हम स्टर करते हुए जब तक भजिया सारी तरफ से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए जब तक हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में स्टर करते हुए पकाएंगे। ये देखिए, भजिया गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे और निकाल के एक टिश्यू पेपर के ऊपर रख देंगे। ये देखिए, झटपट से हमने भजिया को तैयार कर लिया है। अब मैं आपको इसे प्लेट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, प्लेट करने के लिए मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है because इफ्तारी का टाइम होने ही वाला है। तो मैंने जस्ट एक सॉस रख दिया है और इसे भजिया को एक प्लेट में डाल दिया है। इसे आप चटनी और सॉस दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं। फ़िलहाल तो मैंने आपको जल्दी जल्दी में सिर्फ सॉस के साथ ही सर्व करके दिखाया है। तो देखा आपने, अगर आपके पास समय कम हो और इफ्तारी के लिए कुछ फटाफट से बनाना हो तो ये बहुत आसानी से पंद्रह से बीस मिनट में बन जाता है और बहुत ही ज़्यादा क्रंची और डिलीशियस लगता है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।